नमस्कार दोस्तों, भक्तिनगरी योट्यूब चनल में आपका हार दिक स्वागत है आज हम बात करेंगे सपने में दुलहन देखने का क्या मतलब होता है दुलहन का सपना देखना सुब होता है या असुब होता है ये सब जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो दोस्तों, सपने में अगर सजी धजी दुलहन को देखते हैं तो या सपना अनेक सुखों की प्राप्ति का संकेत देता है अगर आप सपने में नई नवेली सजी धजी दुलहन को देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको सुक्सान्ती और वैभब की प्राप्ती होगी। इस तरह के सपने देखने वालों को किसी न किसी रूप में आर्थिक लाप भी होता है। दुलहन के सपने बहुत सुप माने जाते हैं खास करके तब जब कि कोई वैक्ती इस सपने को देखता है तो इसका मतलब है कि आपको किसी न किसी जरिये या किसी भी छित्र में सुप की प्राप्ती होगी। दुलहन को सपने में बैठे या खड़े देखते हैं तो या सपना भी काफी सुप माना जाता है ऐसे दुलहन को देखने का अर्थ है कि आपको आगे जीवन में सुख और सांती की प्राप्ति होगी सुख व्यक्ति को किसी भी रूप में मिल सकता है कहीं से धन की प्राप्ति हो सकती है या जायदात में व्रिधी हो सकती है इस तरह से सपने में दुलहन को देखना बेहद ही सुप सपना माना जाता है सपने में सजी धजी नई नवेली दुलहन देखना बेहद सुप होता है या सुख प्राप्ति का सुचक होता है ऐसी सजी धजी दुलहन के दिखाई देने के बाद आने वाले समय में व्यक्ति को सुख सांती वैभब और प्रसंता की प्राप्ति होती है व्यक्ति का मन खुस रहता है यह बहुत ही अच्छा सपना होता है लेकिन अगर आप सपने में दुलहन को रोते हुए देखते हैं तो यह सपना अच्छा नहीं होता है अगर आप सपने में किसी अंजान दुलहन को ऐसा देखते हैं कि वह अपने घरवालों की तरफ देखकर जोर जोर से रो रही है तो इस तरह रोती हुई दुलहन को देखना असुम माना जाता है यह सपना कोई बुरी खबर आने का संकेत देता है तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगे वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दे कमेंट में जै मातारानी लिखे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जै मातारानी